Everyone, welcome to Mane Classes. तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Reserve Bank of India RBI assistant की जो 2021 की वैकेंसीज आई है उसके बारे में हम लोग थोड़ा शॉर्टकट में जानेंगे कि यहाँ पर आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा आपको पढ़ाई करने की स्ट्रेटेजी क्या है, एग्जाम की स्कीम क्या होती है, कैसे आपके एग्जाम्स कंडक्ट की जाती है और आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर का कट ऑफ भी बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले आपका जो एप्लीकेशन का ओपनिंग डेट है यहाँ पर आप देख सकते हो, वेबसाइट लिंक जो है ओपन होगा सेवेंटी ऑफ फरवरी से लेके आठ एट ऑफ मार्च तक रहेगा। ठीक है, पेमेंट जो रहेगा आपको सेवन से लेके आठ तक एट मार्च के बीच में ही करना है। देखिए यहाँ पर उन्होंने schedule of online preliminary examination भी यहाँ पर उन्होंने देके रखा है, तो ये दिया है, तो यहाँ पर जो है एग्जाम आपका 26 मार्च को ही हो सकता है, 99% चांसेस है। ठीक है, उसके बाद एग्जैक्टली दो महीने के बाद आपका जो रहेगा मई 2022 में आपका मेंस इसका कंडक्ट किया जाएगा, यानी कि इसका जो एग्जाम रहते हैं प्री मेंस और एलपीटी हो रहा है, that is language proficiency test. ठीक है, अब देखते हैं मैंने जो पॉइंट इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए यहाँ पर इस पीडीएफ में जो हाईलाइट करके रखे। ठीक है, अब यहाँ पर अगर देखिए यहाँ पर कुछ भी डाउट है हेल्पलाइन के लिए, in case of problem in filling up the form, payment और एग्जामिनेशन फी और रिसिप्ट और कॉल लेटर जो भी रहेगा, तो यहाँ पर आप ये इस यहाँ पर साइट है, यहाँ पर आप क्या कर सकते हो उनको एड्रेस कर सकते हो। ठीक है, मेल कर सकते हो या फिर वहां पर कॉल नंबर भी रहेगा, वहां पर आप कॉल करके पूछ सकते हो। या आप यहाँ पर देख सकते हो डिटेल में उन्होंने zone wise number of vacancies देके रखी है, तो ये मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ये आपको जो पीडीएफ है अपने टेलीग्राम चैनल पे मिल जाए, टेलीग्राम चैनल आप क्या कीजिएगा ज्वाइन कीजिएगा। अब देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे आता है आपका, सबसे पहले आता है एज। अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपका एज अगर दोस्तों 20 इयर्स और 28 इयर्स के बीच में, तो यहाँ पर आप अप्लाई जरूर कर सकते हो, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए। ठीक है, यहाँ पर उन्होंने दो डेट्स देके रखी है, टू टू नाइनटीन नाइनटी फोर से लेके टू टू नाइनटीन नाइनटी फोर या फिर इसके बीच में अगर आपका डेट है, बर्थ डेट है, तो आप यहाँ पर आप क्या हो, अप्लीकेबल हो, यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, ये दोनों डेट यहाँ पर क्या है, इंक्लूसिव है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप सभी जानते हैं एससी और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि अगर वो थर्टी थ्री इयर्स के अंदर है तो भी आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। ओबीसी के लिए थ्री इयर्स का एज रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलने वाला है। ठीक है, यहाँ पर आप बाकी की डिटेल में ये देख सकते हो। अब देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर कुछ उन्होंने ज़्यादा नहीं मांगा है। सबसे फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट है, at least bachelor's degree in any discipline with minimum fifty percent marks. आपके पास 50% अगर मिनिमम मार्क्स है और आपके पास अगर डिग्री है कोई भी सब्जेक्ट में, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, या आप एप्लीकेबल हो। साथ ही में अगर S C S T P W D candidate से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपको सिर्फ पास क्लास होना चाहिए। अगर आपको 40% है तो भी चल जाएगा, लेकिन आपका क्या होना चाहिए, रिजल्ट पास होना चाहिए। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। साथ ही में knowledge of word processing on PC computer पे आपको वर्ड प्रोसेसिंग करना आना चाहिए, मतलब ये तो बेसिक है, सबको आता ही होता होता। ठीक है, और जो थर्ड पॉइंट यहाँ पर उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट लिखे रखा है, candidates applying for post in a particular recruiting office should be proficient in the language, right. जो भी वहां पर वहां का लोकल लैंग्वेज रहेगा, यहाँ पर मान लेते हैं अगर मुंबई में कोई भी आप वहां पर अप्लाई कर रहा है तो उनको मुंबई का जो लोकल लैंग्वेज होता है मराठी, वो यहाँ पर आना उनके लिए क्या दोस्तों कंपलसरी है। यहाँ पर उन्होंने क्लियरली लिखा है know to read write speak and understand the language, ये क्या है कंपलसरी है of any state falling under the recruiting office. ये इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो अगर आप लोकल लैंग्वेज आना क्या है दोस्तों कंपलसरी है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं स्कीम ऑफ सिलेक्शन, आपका सिलेक्शन कैसे हो जाएगा। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों प्रीलिम्स एग्जाम होगा आपका, जो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे वहां पर, जिसमें आपको तीन सब्जेक्ट के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथमेटिक्स और रीजनिंग एबिलिटी, ठीक है। तो मैं सभी कैंडिडेट्स को यहाँ पर एक एडवाइस देना चाहूंगा, जो भी कैंडिडेट्स पहले से आईबीपीएस के एग्जाम्स के प्रिपेयर कर रहे हैं यहाँ पर, वो जरूर यहाँ पर अप्लाई करें दोस्तों, क्योंकि ये जो पेपर का जो पैटर्न रहता है प्रीलिम्स का, जो खास करके बात कर रहा हूं मैं, बहुत ही ईजी रहता है, क्योंकि मैंने इसके previous year memory based questions देखे हैं। मैथमेटिक्स की अगर मैं बात करूं सबसे पहले तो मैथमेटिक्स में देखिए मैं यहाँ पर अभी बताने वाला आपका स्टडी प्लान क्या रहने वाला है अभी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर मैथमेटिक्स की बात करें दोस्तों तो मैथ्स में 35 क्वेश्चंस आते हैं, तो आप इजीली 35 में से 35 क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो विद इन 20 मिनट्स। कैसे? क्योंकि यहाँ पर अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखोगे, अगर आप अभी गूगल पे जाके सर्च भी करोगे आपको पीडीएफ मिल जाएगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, तो बेसिक कैलकुलेशंस के क्वेश्चन वहां पर पूछे जाते हैं। और जो भी कोई भी कैंडिडेट्स अगर पहले से आईबीपीएस के पैटर्न को जानता है तो आई मीन वो 35 क्वेश्चंस को आसानी से उड़ा देगा, ठीक है। या फिर कोई भी ऐसा कैंडिडेट जो एसएससी के लिए प्रिपेयर कर रहा है वो भी मतलब जो क्वेश्चंस रहते हैं उनको आसानी से सॉल्व कर पाओगे। तो मैथमेटिक्स को तो प्रीलिम्स में कोई आपको इशू नहीं होने, होने वाला है। हो सकता है इस बार एग्जाम का थोड़ा लेवल बड़ा हो, अगर मतलब बढ़ाए हो लोग, अगर एग्जाम का लेवल डिफिकल्ट रहा तो ऑब्वियसली कट ऑफ भी थोड़ा नीचे जाने के चांसेस है, ठीक है। मैं आपको प्रीवियस ईयर का कट ऑफ भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इंग्लिश लैंग्वेज, तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं यहाँ पर, इंग्लिश भी इतना डिफिकल्ट नहीं होता है, बहुत ईजी रहता है, मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखा है इसका, ठीक है। और रीजनिंग एबिलिटी की अगर मैं बात करूं, हाँ थोड़ा सा मॉडरेट लेवल आप बोल सकते हो, लेकिन जो भी कैंडिडेट जैसे कि मैंने कहा आईबीपीएस के टिपिकल आईबीपीएस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हैं उनके लिए ये उतना डिफिकल्ट नहीं होगा, ठीक है। तो प्रीलिम्स देखिए आप आसानी से मतलब 80, 80 प्लस तो मार्क्स आपको यहाँ पर मिलने चाहिए। अभी ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर देखिए जीके का सेक्शन नहीं है, हम सभी जानते हैं कि जीके में कुछ भी पूछ सकते हैं, लेकिन ये तीनों सब्जेक्ट ऐसे यहाँ पर अगर आपको कुछ भी पूछा, आपकी अगर प्रिपरेशन अच्छी है तो आप यहाँ पर 80 प्लस 85 प्लस आसानी से क्या कर सकते हो दोस्तों, स्कोर कर सकते हो, और पेपर का लेवल बहुत ही ईजी होता है, ठीक है। ये रहा आपकी प्रीलिम्स की बात। अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा आपको फोकस कर सक कैसे करना है पर न्यूमेरिकल एबिलिटी पर, रीजनिंग एबिलिटी और तीनों सब्जेक्ट को आपको अच्छे से फोकस करना है, क्योंकि ये तीनों सब्जेक्ट आपके मेन एग्जाम में भी क्या रहेंगे, कंटिन्यू रहेंगे, ये पार्ट रहेगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ सबसे यहाँ पर आपको मतलब बता दूं सेक्शनल टाइम रहता है, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा उसके लिए आपको 20 मिनट्स दिए जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि मतलब कंबाइंड टाइम नहीं रहता है, इंग्लिश के 30 क्वेश्चंस के लिए आपको 20 मिनट्स मिलेंगे, उसके बाद मैथमेटिक्स के 35 क्वेश्चंस को आपको यहाँ पर 20 मिनट्स दिए जाएंगे और रीजनिंग क्वेश्चंस को 20 मिनट्स। तो ये सेक्शनल टाइमिंग भी रहता है, एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये आईबीपीएस एग्जाम का, ठीक है।
उसके बाद में अगर बात करूं यहाँ पर मेन एग्जामिनेशन की, वो भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 200 होते हैं और total number of maximum marks जो रहेगा वो भी आपको क्या रहेगा यहाँ पर 200 रहेगा, ठीक है। ड्यूरेशन की अगर मैं बात करूँ तो टोटल नंबर ऑफ ड्यूरेशन कितना दोस्तों यहाँ पर 135 मिनट्स ड्यूरेशन है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन से कौन से test, English language and mathematics, ये तीनों, reasoning, English and numerical ability की, ये तीनों जो पार्ट है आपके जो प्रीलिम्स वो यहाँ पर एज इट इज कंटिन्यू करेंगे। कौन से दो नए टॉपिक्स यहाँ पर ऐड हुए हैं ऑब्जेक्टिव में, जनरल नॉलेज आपका यहाँ पर ऐड होगा और टेस्ट ऑफ कंप्यूटर नॉलेज, ठीक है। कंप्यूटर नॉलेज में आपको कंप्यूटर से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि उसका यूनिट क्या होता है, किसने फाइंड किया, फादर ऑफ कंप्यूटर किसको कहा जाता है, इस तरीके के क्वेश्चन आपको यहाँ पर पूछे जाएंगे। आप मेंस का एग्जाम जो है हुआ है उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप उठा के देखिए, आपको ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा कि एग्जाम का लेवल किस लेवल पर रहने वाला है, ठीक है। और जनरल नॉलेज की बात करूँ तो आपको हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। स्टैटिक जीके सबसे आप स्टार्ट कर सकते हैं सबसे पहले, क्योंकि देखिए हिस्ट्री बहुत ही वास्ट होता है, तो आप स्टैटिक जीके से क्या कर सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो, लाइक यानी कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस रहे, क्लासिकल डांसेस, फोक डांसेस या फिर रिवर्स रहे, ज्योग्राफी, इससे आप स्टार्ट कीजिए। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, हिस्ट्री पे आ सकते हो, क्योंकि हिस्ट्री बहुत ही वास्ट है, कहीं से कुछ भी पूछ सकते हो लोग, ठीक है। तो सबसे पहले आपको स्टैटिक जीके पे फोकस करना है, ठीक है। तो ये रहा आपको स्टडी प्लान। तो सबसे पहले मैंने बताया कि तीन सब्जेक्ट पे आपका मेन फोकस होना चाहिए, reasoning, English language and numerical ability, उसके बाद general knowledge and computer knowledge, ठीक है। तो ये था आपका स्टडी प्लान दोस्तों और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। ये रहा आपका प्रीलिम्स होता है, उसके बाद मेंस होता है और उसके बाद इंपॉर्टेंट और एक स्टेज होता है जिस, जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों LPT, that is language proficiency test. अभी देखिए यहाँ पर क्या है, उन्होंने क्लियरली मेंशन लिखा हुआ है the language proficient test will be conducted in the official local language of the state concern as detailed below. यानी कि आपने जो भी स्टेट के लिए, जो भी पर्टिकुलर ऑफिस के लिए वहां पर अप्लाई किया होगा, आपको वही पर्टिकुलर लैंग्वेज के मतलब लोकल लैंग्वेज में आपको है एलपीटी देना है, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है candidate not proficient in the official और local language shall be disqualified. अगर आपने वहां पर क्वालिफाई नहीं कर पाओ, आपको यहाँ पर जैसे कि मान लेता हूं मैं, अगर आप मुंबई के लिए अप्लाई करते हो, तो अगर आप मुंबई के लिए अप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पर मराठी आना बहुत ही कंपलसरी है, क्योंकि यहाँ का ये लोकल लैंग्वेज है, ठीक है। आपको लिखना आना चाहिए, बोलना आना चाहिए और आपको आ, मतलब समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो लोकल लैंग्वेज यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, तो ये आपको चीज़ यहाँ पर समझनी है। अगर आप प्रोफिशिएंट नहीं हो तो यहाँ पर आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है, ये आपको चीज़ समझनी है। तो दोस्तों ये था आपका पूरा स्टडी प्लान, आपको स्टडी कैसे करना है। तीन सब्जेक्ट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, reasoning, English language and numerical ability, ठीक है। बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं किसमें, प्रीलिम्स में। प्रीलिम्स आप आसानी से यहाँ पर क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। और मजे की सबसे बड़ी बात यह है कि दोस्तों मुंबई का जो कट ऑफ रहता है वही सबसे कहा जाता है कम जाता है as compare to other offices.
चलिए आगे बढ़ते हैं अभी वीडियो में। अब आपके पे स्केल की बात करते हैं तो आपका बेसिक पे स्केल कितना रहेगा दोस्तों, twenty twenty thousand seven hundred per month in scale of this. उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर कितने मतलब जो आपको यहाँ पर पर्क्स मिल रहे हैं अलग अलग, कंपलसरी मतलब हाउस रेट अलाउंस है, सिटी कॉम्पेंसरी अलाउंस है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस है, एज एडमिसिबल फ्रॉम द, बहुत सारे यहाँ पर, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेटली कितना सैलरी आप लेके जाते हो, forty five thousand fifty rupees आपका यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली बन जाता है ग्रॉस एमोलमेंट्स, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा सैलरी है। और आरबीआई बोले तो आप जानते हैं आरबीआई एक ब्रांड है, तो अगर आप यहाँ पर आपको जॉब मिलता है तो बहुत ही अच्छी क्या रहेगी आपकी फ्यूचर लाइफ रहने वाली है, ठीक है। तो टिपिकल ऐसे बच्चे जो आईबीपीएस की पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं यहाँ पर वो जरूर ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम जो रहेगा एक ही साल के अंदर आपका मतलब पूरा प्रोसेस क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, आपको ज्वाइनिंग भी मिल जाएगी यही ईयर में। ये आप महाराष्ट्र में देख सकते हो कहाँ पर आपके एग्जाम सेंटर्स रहने वाले हैं, अमरावती, औरंगाबाद, चंद्रपुर, धुले, जलगांव, कोल्हापुर, लातूर, मुंबई, ठाणे, नवी मुंबई, नागपुर, नांदेड़, नासिक, पुणे एंड सातारा। ये आपके क्या रहने वाले दोस्तों, एग्जाम के सेंटर रहने वाले प्रीलिम्स एग्जाम, ठीक है। उसके बाद चलिए अभी मैं आप दोस्तों प्रीवियस ईयर के कट ऑफ दिखा देता हूँ, तो आपको एक रफली आइडिया मिल जाएगा कि कैसे आपको पढ़ाई करना है और कितना आपका टारगेट होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका प्रिपरेशन कंप्लीट हुआ है तो आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट जरूर लगाना है, और मॉक टेस्ट में आपको वही दे जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। ये रहा आपका आरबीआई असिस्टेंट प्रीलिम्स का कट ऑफ 2019 एंड 20 का। तो मैं यहाँ पर आपकी जनरल कैटेगरी की बात करता हूँ, ठीक है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो रिजर्व कैटेगरी के लिए। देखिए अहमदाबाद के लिए 92.75 कट ऑफ गया, जो कि बहुत ही ज्यादा होता है 100 में, लेकिन पेपर का लेवल भी दोस्तों वैसे इतना ईजी रहता है ना, ठीक है। 95, 96, ये 96 देखिए चंडीगढ़ का गया है, 94, 89, 96 अगेन हैदराबाद, 95.75 जयपुर, अगेन आप ये 96 देख देख सकते हो, कानपुर एंड लखनऊ, कोलकाता 96 एंड 25। अब देखिए 87.25 यहाँ पर आप देख सकते हो किसका, मुंबई का। यानी कि अगर आप यहाँ पर पूरी जनरल की लिस्ट देखोगे, जनरल कैटेगरी कट ऑफ की, तो सबसे ज्यादा अगर कम किसका गया है तो किसका गया है, मुंबई का गया है, ठीक है। तो अब इससे आपको पता चल चल जाता है कि क्योंकि देखिए मुंबई जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की जो प्रिपरेशन करने वाले बच्चे रहते हैं वो नॉर्थ से ज्यादा रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मुंबई में अप्लाई करने का उनका एक ही रीजन हो सकता है कि वो अप्लाई क्यों नहीं कर सकते, वो है एलपीटी, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी प्रोफिशिएंसी टेस्ट। उनको मराठी नहीं आती होगी, तो ये आप सभी के लिए एडवांटेज है। और 87 आप देखिए बाकी जो जोन से उनका कट ऑफ कितना 96, 97, 95, यानी कि 7 से 8 मार्क का फर्क है, बहुत ही ज्यादा मतलब होता है ये, ठीक है। तो मुंबई का ऑलमोस्ट 87.75 गया, तो काफी मतलब थोड़ा नीचे भी है, आप क्लियर कर सकते हो अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है तो। अब देखिए RBI assistant prelim sectional cut off भी रहता है, मतलब सेक्शनल मतलब हर एक सेक्शन का जो कट ऑफ रहता है वो भी आपको क्लियर करना होता है, ठीक है। इंग्लिश का आ गया यहाँ पर जनरल का, देखिए आप इंग्लिश का जो कट ऑफ रहता है 11 रहता है, रीजनिंग एबिलिटी का 12 और न्यूमेरिकल एबिलिटी का 13, यानी कि इतने मार्क्स तो आपको होनी चाहिए हर एक सेक्शन में, तभी आप उसको क्लियर कर पाओगे। तो अगर आप एक भी सेक्शनल कट ऑफ भी नहीं क्लियर कर पाते हो तो आपका वहां पर नाम नहीं आएगा। सेक्शनल कट ऑफ भी आपको क्या करना है दोस्तों, क्लियर करना होता है, ठीक है। मैं आपको आरबीआई मेंस का भी कट ऑफ दिखा देता हूँ 2019 एंड 20 का।
चलिए अब यहाँ पर देख सकते हैं ये 200 में से अहमदाबाद का कितना गया 123.50, ठीक है। बेंगलुरु का कितना नीचे गया आप यहाँ पर देख सकते हो 99, मतलब अहमदाबाद का 123 और यहाँ पर 99 है, ऑलमोस्ट 24 मार्क्स का डिफरेंट है, बहुत ही ज्यादा हो जाता है ये तो, ठीक है। पर्टिकुलरली हम लोग यहाँ पर मुंबई का देखते हैं। अब देखिए मुंबई का कितना गया 86.25, इतना लो कट ऑफ गया है किसका, मुंबई का, आउट ऑफ 200। आप सोच सकते हो कितना कम गया है मुंबई का, ठीक है। प्रीलिम्स में 87 था आउट ऑफ 200 और मुंबई में आउट ऑफ 100, और मुंबई में मेंस में 200 में से 86.25। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि मे बी पेपर का जो लेवल रहेगा मेंस में थोड़ा डिफिकल्ट रहा होगा, ठीक है, थोड़ा क्या मतलब थोड़ा ज्यादा ही डिफिकल्ट रहा होगा, इसके लिए कट ऑफ जो इतना लो गया है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो फोकस करना है अभी फिलहाल तो प्रीलिम्स पे ही करना है। अगर आप प्रीलिम्स क्लियर करते हो तो उसके बाद आपको एक दो महीने का टाइम मिल जाएगा, वहां पर आप क्या कर सकते हो, स्केल अप कर सकते हो और आप प्रिपेयर कर सकते हो अच्छे से, ठीक है। अब देखिए सेक्शनल कट ऑफ की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर आप देख सकते हो एस सी एस टी का रीजनिंग एबिलिटी के लिए 11 11 11 11 सभी के लिए जो एस सी एस टी का जो कट ऑफ गया पांचों सेक्शन के लिए 11 11 गया। उसके बाद ओबीसी के लिए 12 12 12 12 और जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 14 14 14, इतने मार्क्स तो आपको होने ही चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो आई होप सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पता चली हो, ठीक है। सारी चीज़ें आपको यहाँ पर इस वीडियो में पता चली होगी आपको कैसे प्रिपरेशन करना है अभी, ठीक है। जो भी मैंने यही कहा कि आपको एक एक ही एडवाइस दूंगा, जो भी कैंडिडेट्स टिपिकली आईबीपीएस की प्रिपरेशन करते हैं वो यहाँ पर जरूर अप्लाई करें, ठीक है। मैंने आपको प्रीलिम्स का जो ये रहता है मतलब एग्जाम लेवल ऑफ एग्जाम रहता है वो भी बता दिया कितना ईजी आता है पेपर, बहुत ईजी आता है। आप खुद से एनालिसिस कर सकते हो एग्जाम देके, ठीक है। मैं खुद इसका पेपर दे रहा था, मतलब मैंने कभी आईबीपीएस का प्रिपरेशन नहीं किया है, लेकिन मैं ऐसे आ, मतलब दे रहा था पेपर, तो मुझे ऐसे ही मतलब मैथ्स में 32 आए थे 35 में से, ठीक है। तो मतलब मैं खुद एसएससी की प्रिपरेशन करता हूँ, लेकिन मैंने आईबीपीएस का ऐसे ही पेपर देके रखा RBI Assistant का। तो मैथ्स में 32 आए थे, इंग्लिश में 27 आए थे कुछ थर्टी, थर्टी में से, ठीक है। और रीजनिंग का तो मैंने दिया नहीं, स्किप कर दिया। तो मैं अगर मेरे को आ, आ सकते हो तो आप अगर आप टिपिकली आईबीपीएस की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप यहाँ पर आराम से मतलब क्या कर सकते हो दोस्तों, क्लियर कर सकते हो प्रीलिम्स, ठीक है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे वीडियो तो आपको यहाँ पर क्या रहेंगे दोस्तों मिलते रहते हैं। साथ ही मैं पोस्टमैन से जो जो भी अपडेट रहेगा आने वाले समय में आपको इस चैनल पे देते रहूंगा, ठीक है दोस्तों। तो बस इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको यहाँ पर ये पूरी वीडियो देख के हेल्प हो जाएगी। तो बस मिलेंगे नए वीडियो में दोस्तों, तब तक जय हिंद जय भारत। कुछ भी डाउट है इसके रिगार्डिंग तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, वहां पर मैं आपको रिप्लाई जरूर कर दे कर दूंगा। और आप टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर आप अपने फ्रेंड के साथ बात कर सकते हैं, आपको जो भी डाउट है वहां पर बहुत सारे कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो वहां पर आप क्या कर सकते हो, बात करके आपको जो भी डाउट रहेगा एक दूसरे से बात करके सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब मिलेंगे नए वीडियो में दोस्तों, जय हिंद जय भारत।